हे गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग क्रिएट करेंगे एक modern educational style website landing page design using Figma और साथ ही साथ हम ये भी सीखेंगे कि कैसे हम ऐसे टाइप के पैटर्न्स जो है वो क्रिएट कर सकते हैं using a method called shape blocking. And by the end of this video ये टेक्निक यूज करके आप अपने खुद के पैटर्न्स जो है वो बना पाओगे। तो मेक श्योर करें कि आप इस वीडियो को एंड तक देखें बिना कोई स्टेप स्किप किए। और अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हो तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि मैं जब कभी भी नया वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन ज़रूर मिले। तो इसी के साथ बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। ऑल राइट गाइस, तो यहाँ पर है हम लोग Figma के अंदर स्टार्ट करते हैं एक न्यू डिज़ाइन फाइल क्रिएट करके। तो सबसे पहले तो हम एक फ्रेम क्रिएट करेंगे। तो मैं यहाँ पर जाऊँगा और यहाँ पर हमें बहुत सारे अलग-अलग प्रीसेट्स देखने मिल जाते हैं। तो मैं सेलेक्ट करूँगा मैकबुक प्रो 16 वाला प्रीसेट, ठीक है। मैं इसे नाम दे दूँगा फ्रेम। फिर इसे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर जाएंगे लेआउट ग्रिड में, प्लस पे क्लिक करूँगा जिससे ग्रिड ऐड हो जाता है। अब फिर हम जाएंगे इस ग्रिड के प्रॉपर्टीज़ में। सबसे पहले तो कलर चेंज करके मैं ब्लैक कर दूंगा और जो साइज़ है वो हम रखेंगे अराउंड 125, एंटर। ऑल राइट, तो इसे क्लोज कर देंगे। अब ग्रिड की मदद से हम पैटर्न्स क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं जूम इन कर लेता हूँ थोड़ा सा। यहाँ पर जाकर रेक्टेंगल टूल सेलेक्ट करूँगा और एक पैटर्न जो है वो क्रिएट कर देंगे। ऑल राइट, तो अब ये जो लेआउट है, मतलब ये पूरा जो डिज़ाइन है या पैटर्न है, उसे बनाने से पहले हमें एक बेसिक सा मैपिंग करनी होगी, एक बेसिक, एक बेसिक लेआउट बनाना पड़ेगा। इससे पहले हम अपना फाइनल पैटर्न बनाएं, ठीक है। तो उसे बनाने के लिए मैं सिंपली यहाँ पर कुछ शेप्स ऐड कर दूंगा जिससे मेरे दिमाग में आइडिया क्लियर होते जाए कि मुझे कैसे टाइप की शेप्स चाहिए। तो इसे मैं यहाँ पर प्लेस कर दूंगा। यहाँ पर इसे मैं एक्सटेंड कर दूंगा थोड़ा सा। इसका एक डुप्लीकेट मैं यहाँ पर ले लूँगा। यहाँ पर एक ब्लॉक डाल देता हूँ यहाँ, क्योंकि यहाँ पर मुझे एक शेप ऐड करना है। यहाँ पर भी, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। ऑल राइट, और फिर मैं ऐड कर देता हूँ एक ब्लॉक यहाँ पर। अगर आप चाहो तो अलग-अलग कलर्स ले सकते हो, उससे प्रॉबेबली थोड़ा इजी हो जाएगा ब्लॉकिंग करना, but it's fine. Alt hold करके बस ड्रैग करना है जिससे एक डुप्लीकेट बन जाता है। एक मैं ब्लॉक यहाँ पर सेट कर देता हूँ और इन दोनों को सेलेक्ट करके यहाँ पर एक सेट कर देता है इस तरीके से, और एक मैं यहाँ पर सेट कर दूंगा और इसे एक्सटेंड कर दूंगा। ओ अब जो भी एक्सटेंडेड ब्लॉक है उसे मैं चाहूँ तो अलग कलर थोड़ा सा डार्कर टोन दे सकता हूँ, जिससे पता चलेगा कि वो एक एक्सटेंडेड ब्लॉक है। वैसे ज़रूरी नहीं है बट ठीक है। एंड फिर एक मैं यहाँ पर ऐड कर दूँगा कुछ ऐसे, आई प्रेस करेंगे और इसे पिक विप कर लूँगा सेम कलर ऐड करने के लिए। एंड या I think that is fine. यहाँ पर और एक ऐड कर देता हूँ। तो ये हो गई मेरी बेसिक ब्लॉकिंग। अब चलिए मेन पैटर्न को क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं इसे सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पर जाऊँगा, इसे मैं सेट कर दूँगा इस तरीके से, जिससे हमें एक परफेक्ट सर्कल जो है वो मिल जाता है। फिर मैं इस शेप को सेलेक्ट करूँगा, थोड़ा सा जूम इन कर लेते हैं। एंड अगर मैं इस पर डबल क्लिक करूँ तो ये एडिटेबल हो जाएगा। एंड फिर मैं चाहूँ तो इस पॉइंट को सिलेक्ट कर सकता हूँ इस तरीके से। एंड ये जो है इसे मैं राउंडेड कर दूँगा तो हमें एक अलग शेप मिल जाता है। ठीक है, क्लिक करेंगे डन पे। अगर मैं चाहूँ तो इसे डिलीट कर सकता हूँ और यही शेप मैं यहाँ पर रख लूँगा कुछ ऐसे। और ये जो कंप्लीट स्टाइल है ना, इसमें आपको बस अलग-अलग शेप के साथ एक्सपेरिमेंट करना है, कोई स्पेसिफिक मेथड नहीं है। हो सकता है कोई शेप अच्छा लगे, हो सकता है अच्छा नहीं लगे। इन केस अगर अच्छा नहीं लग रहा है तो कभी भी आप उसे डिलीट करके कोई और शेप बना सकते हो। सही है। फिर मैं इसे भी इस तरीके से एक शेप बना लूँगा। यहाँ पर भी मैं सेम शेप ऐड करूँगा, बट इसे रोटेट करके हम ऐड करेंगे तो शिफ्ट होल्ड करके रोटेट करेंगे कुछ ऐसे। इसे भी मैं सर्कुलर कर दूंगा और इसे भी मैं एक्चुअली डिलीट कर दूंगा। यहाँ पर ब्लॉकिंग मैंने इसीलिए की थी ताकि मुझे क्लियर हो कि मेरा जो पैटर्न है वो किस टाइप का एक लेआउट बना रहा है। ठीक है, जो कि मुझे मिल चुका है। एंड अब मैं इसे जैसे भी चाहे वो शेप्स के साथ एक्सपेरिमेंट कर सकता हूँ। तो अगर मैं चाहूँ तो इसे इस तरीके से भी रख सकता हूँ, जिससे बहुत ही एक इंटरेस्टिंग शेप बन जाता है। But for now I just go with this one. All right, and फिर इसे भी मैं सर्कल बना लूँगा। यहाँ पर इसे मैं इस तरीके से एक ट्यूब शेप बना लूँगा। एंड ये everything else is looking fine. अब यहाँ पर मुझे क्या करना है, मुझे एक अलग सा शेप बनाना है, जिसे बनाना थोड़ा सा अलग है। तो इसे मैं पहले तो सर्कल में क्रिएट कन्वर्ट कर लूँगा, ऑल्ट होल्ड करके इसका एक डुप्लीकेट बना लेंगे कुछ ऐसे। इसे मैं फिर से रेक्टेंगल में कन्वर्ट कर दूंगा और चाहिए तो मैं इसका जो कलर है वो थोड़ा चेंज कर लेता हूँ। इसे मैं प्लेस करूँगा यहाँ पर कुछ ऐसे। दोनों ही शेप्स को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पर जाएंगे सब्सट्रैक्ट सिलेक्शन, जिससे ये मुझे बहुत ही अच्छा सा एक शेप मिल जाता है। ऑल्ट होल्ड करके इसका एक डुप्लीकेट ले लूँगा और एक पैटर्न हमें मिल जाता है। तो इस तरीके से आप अलग-अलग शेप्स के साथ एक्सपेरिमेंट कर सकते हो। सही है। All right, so this is looking quite nice I think. तो अब यहाँ पर इस ब्लॉकिंग के लिए मैं इसे डिलीट कर देता हूँ और एक सर्कल मैं यहाँ पर प्लेस कर दूंगा सेंटर में।
इसे बड़ा कर लेंगे कुछ इस तरीके से एंड फिर से इसे सर्कुलर शेप में सेट कर देंगे। स्ट्रोक में जाके एक स्ट्रोक ऐड करूँगा काफ़ी बड़ा सा, around I think sixty sixty five should be fine. Sixty के साथ जाते हैं, सिक्सटी सही है। एंड फिर हम क्या करेंगे, इसका जो फिल है उसे मैं निकाल दूंगा माइनस पे क्लिक करके। इसका डुप्लीकेट ले लेंगे, ऑल्ट होल्ड करके इसे ऊपर मूव कर लेता हूँ, ठीक है। इसे फिर से मैं रेक्टेंगल या स्क्वायर जो भी है वो बना दूंगा कुछ ऐसे। इसका जो स्ट्रोक है उसे निकाल के फिल ऐड कर देंगे। फिर इन दोनों को सिलेक्ट करेंगे, मेक श्योर करना है कि मैं जूम करूँ और देखूँ प्रॉपरली वो लाइंड अप है कि नहीं। एंड फिर यहाँ पर जाकर हम सब्सट्रैक्ट कर लेंगे तो एक बहुत ही बहुत ही अच्छा सा शेप हमें देखने मिल जाता है। फिर मैं एक सर्कल ले लूँगा फिर से यहाँ पर, इसे मैं बड़ा कर दूँगा कुछ ऐसे। एंड फिर मैं क्या करूँगा, डबल क्लिक करूँगा, इस पॉइंट को सिलेक्ट करूँगा, शिफ्ट होल्ड करूँगा, इस पॉइंट को सिलेक्ट करूँगा और इस पॉइंट को सिलेक्ट करूँगा। एंड फिर मैं, मुझे लगा ही था ये पॉइंट सेलेक्ट नहीं हुआ है, तो फिर से मैं एक बार सिलेक्शन ले लेता हूँ और यहाँ पर मैं इसे इस तरीके से सेट कर दूँगा एंड क्लिक करेंगे डन पे। तो इस तरीके से हमें एक और एक अलग सा शेप मिल जाता है जो कि दिखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है मेरे हिसाब से तो। एंड यहाँ पर मैं फिर से एक स्ट्रोक ऐड करूँगा, इससे मैं सेट कर दूँगा कुछ ऐसे, यहाँ पर अराउंड फोर्टी फाइव या forty should be fine. All right, and जो फिल है वो नहीं चाहिए तो उसे निकाल देते हैं। एंड um, यहाँ पर इसका एक डुप्लीकेट ले लूँगा, फिर से रोटेट कर देंगे, शिफ्ट होल्ड करके यहाँ पर मैं प्लेस कर दूँगा। ऑल राइट, काफ़ी सही लग रहा है। थोड़ा सा साइज़ का यहाँ पर फ़र्क है तो वो मैं फिक्स कर देता हूँ। ऑल राइट, फिर इसका जो स्ट्रोक है वो निकाल देंगे, ऐड करेंगे एक फिल, और फिल का जो कलर है वो मैं रखूँगा काइंड ऑफ अ ग्रे कलर, कुछ ऐसे। एंड फिर यहाँ पर हमने ये जो शेप बनाया था इसका ऑल्ट होल्ड करके एक डुप्लीकेट ले लेंगे, यहाँ पर मैं सेट कर दूंगा और छोटा कर लूँगा थोड़ा सा, तो यहाँ पर एक शेप हमें देखने मिल जाता है। एंड फिर इससे मैं बैकग्राउंड का कलर दे दूंगा जो कि वाइट है, तो देखने में काफ़ी सही लग रहा है ये। एंड फिर हम क्या कर सकते हैं, इसको डिलीट कर देंगे, यही शेप को मैं रीयूज़ कर सकता हूँ यहाँ पर इस पैटर्न के लिए। एंड इसका इन्वर्ट कर दूंगा, तो बेसिकली मैं इसे कर दूंगा ब्लैक एंड फिर इसे सेलेक्ट करेंगे, इसका जो फिल है उसे मैं निकाल दूंगा और ऐड करूंगा स्ट्रोक, तो अराउंड टू या three pixels should be fine, कुछ ऐसे। एंड कलर पिकर से हम सेम कलर, जो ग्रे कलर हमने सेलेक्ट किया है वो इन सभी शेप्स को मैं दे देता हूँ अभी के लिए, बाद में देखेंगे कि क्या कौन सा कलर देना है कौन सा नहीं। एंड यहाँ पर भी मैं सेम कलर पिक कर लेता हूँ।
ऑलराइट, तो अभी जो पैटर्न है वो हमारा धीरे धीरे फॉर्म हो रहा है और काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो अब इसे भी मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ, डबल क्लिक करूँगा, जूम इन कर लेते हैं एंड पॉइंट्स को सेलेक्ट करेंगे शिफ्ट होल्ड करके कुछ ऐसे एंड फिर कर देंगे राउंडेड। पूरे पैटर्न को अच्छे से बैलेंस करने के लिए मैं एक और सर्कल यहाँ पर, ओ, और सर्कल यहाँ पर मैं ऐड कर देता हूँ, सही है। और कंट्रोल सी कंट्रोल we, जिससे कॉपी पेस्ट हो जाएगा एक नया सर्कल। इसका जो कलर है वो मैं वाइट ले लूँगा, जो कि बैकग्राउंड का कलर है। तो एक अच्छा सा लुक हमें देखने यहाँ पर मिल जाएगा। एंड सेम शेप मैं ऑल्ट होल्ड करके यहाँ पर भी मूव कर लूँगा। अब क्योंकि ये शेप पीछे है, मैं राइट क्लिक कर सकता हूँ और ब्रिंग टू फ्रंट। जो शॉर्टकट है वो है राइट स्क्वायर ब्रैकेट, वो भी आप क्लिक कर सकते हो। तो ये काफ़ी सही लग रहा है। अब इस सेक्शन में मुझे ऐड करना है एक इमेज, तो जो मैंने पहले प्रैक्टिस करते वक्त आर्ट वर्क बनाया था उसे ओपन कर लेता हूँ। यहाँ से मैं सेम इमेज कॉपी कर लूँगा, control C and control V, all right. And फिर हमें क्या करना है, इसे छोटा कर लेंगे। इन दोनों ही शेप्स को सेलेक्ट करेंगे और राइट क्लिक करेंगे, use as a mask, and फिर इस इमेज को मैं बड़ा कर लूँगा कुछ ऐसे, प्रॉपरली प्लेस कर देंगे पोजीशन पे। तो अब काफ़ी सही लग रहा है। अब जाके हमारा जो डिज़ाइन है या पैटर्न है, I am satisfied with this. So now we can go ahead and add some colours. तो कलर्स ऐड करने के लिए बहुत सारे अलग-अलग कलर पैलेट्स वाले वेबसाइट है। अगर आपको समझ नहीं आता कि कौन से कलर्स आपको यूज़ करना है तो आप बहुत सारे मैंने डेडिकेटेड वीडियो भी बनाए हैं फॉर माय सीक्रेट रिसोर्सेज करके एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने कलर पैलेट्स वाले वेबसाइट्स भी शेयर किए हैं, तो वो आप जाके चेकआउट ज़रूर करें। मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में उसकी। तो मैं जो सिंपली हम मेरा जो पैटर्न का इमेज है वो ड्रैग एंड ड्रॉप कर लूँगा, बहुत ही ज़्यादा बड़ा हो गया। एंड यहीं से मैं जो कलर्स है वो पिक विप कर लूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर जाऊँगा, आई प्रेस करके मैं ये पर्पल कलर ले लेता हूँ, इसे ऐड कर देंगे अच्छा सा येलो, इसे ऐड कर देंगे ऑरेंज, येलो। तो इसे मैं चेंज कैसे करूँ, इससे मैं सबसे पहले तो फिल निकाल लूँगा, ऐड करेंगे एक स्ट्रोक ऑफ अराउंड थ्री पिक्सल्स, ठीक है। इसकी अभी ज़रूरत नहीं है, इसे डिलीट कर देते हैं। और फिर इसे भी मैं ऐड कर दूँगा यहाँ पर राइट क्लिक और ब्रिंग टू फ्रंट, इसमें ऐड कर देंगे स्ट्रोक, ओ दो नहीं एक ही stroke of three pixels, fill नहीं चाहिए। तो हमारा जो बेसिक पूरा जो पैटर्न है वो रेडी हो चुका है, काफ़ी फ्रेश एंड ट्रेंड ट्रेंडी लग रहा है। एंड बस एक चीज़ मुझे यहाँ पर ऐड करनी है, कुछ एक्सेंट ऑफ स्ट्रोक। तो उसे ऐड करने के लिए मैं सिंपली पेन टूल सेलेक्ट करूँगा और कुछ लाइंस बना दूंगा इन ग्रिड्स को यूज़ कर करके। तो शिफ्ट होल्ड करना है, यहाँ पर एक लाइन मैंने ऐसे ऐड कर दी, एंटर प्रेस करेंगे, फिर फिर से पेन टूल सेलेक्ट करना है, मैं एक ऐड कर देता हूँ यहाँ से कुछ ऐसे एंटर एंड एक ऐड कर देते हैं यहाँ से। एंड फिर इन सभी को मैं सेलेक्ट करूँगा, इन सभी वेक्टर लाइंस को कंट्रोल जी प्रेस करेंगे ग्रुप करने के लिए। इसे मैं नाम दे देता हूँ लाइंस एंड, uh, इसे मैं सबसे नीचे मूव कर लूँगा, तो राइट क्लिक करूँगा, send to back. All right, अगर मैं चाहूँ तो इनकी जो ओपेसिटी है वो भी थोड़ी सी कम कर सकता हूँ, कुछ ऐसे। एंड फिर हमें क्या करना है, इस फ्रेम को सेलेक्ट करना है, जो हमने ग्रिड लेआउट बनाया था उसे हाइड कर देंगे। तो ये है हमारा फाइनल डिज़ाइन। अब कहीं कहीं पे हमें थोड़ा सा एडजस्टमेंट्स करने पड़ेंगे, तो इन लाइंस को सेलेक्ट करेंगे और एरो कीज़ यूज़ करके प्रॉपरली इन्हें पोजीशन पे हम मूव कर देंगे। ऑल राइट, सो हमारा जो बेस है डिज़ाइन का वो रेडी हो चुका है। अब मैं सभी चीज़ों को सेलेक्ट करके कंट्रोल जी प्रेस करूँगा ग्रुप करने के लिए। ये हो गया हमारा pattern. All right, now Figma is a very powerful software, but when it comes to scalable design system, unified collaborations, that is the time when Mockplus comes in really handy. Whether you are looking for a powerful professional prototyping tool that can turn your ideas into reality or a design collaboration platform to boost your entire product design workflow, Mockplus Cloud is a collaborative platform that allows product design team to collaborate more effectively and efficiently on prototyping and design. This tool is ideal for any design team that is looking for a quick way to share ideas. Talking about Mockplus RP, it's an online interacting prototyping tool, perfect for quickly creating wireframes to realistic high fidelity prototypes and animations. You can use Mockplus RP for quickly creating any sketches and diagrams, wireframes with pre-built components. Plus, they also have a Black Friday sale going on. It gives you a discount of over 60% on all plans. This big sale will last from 1st November to 30th of November. They are also offering buy one get one free plus 20% off on their team plans and 60% off on their individual plans. For more information, check the first link in the description below. Now let's get back to the video. अब मैं ऐड कर दूंगा फाइनली कुछ टेक्स्ट और, और एक चीज़ करना है मुझे, ये जो कॉर्नर्स है हमारे फ्रेम के उसे राउंडेड रखना पसंद है थोड़ा, तो मैं इसे सेट कर देता हूँ अराउंड 60। ऑल राइट, और कभी भी हम इसे वाइट नहीं रखते, थोड़ा सा बोरिंग है वाइट रखना, तो थोड़ा सा ब्लूइश टिंट में हम जाएंगे कुछ ऐसे, एंड जो बैकग्राउंड है उसे हम वाइट रखेंगे, दिखने में थोड़ा बेटर लगता है मुझे ये। अब मैं क्या कर सकता हूँ, इसे मैं डायरेक्टली स्केल नहीं कर सकता, तो उसे स्केल करने के लिए हमें स्केल टूल सेलेक्ट करना पड़ेगा और फिर हम इसे स्केल करेंगे। थोड़ा सा एडजस्ट कर सकते हैं बेसिकली, अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा ज़्यादा ही छोटा हो गया है।
which I think it is. तो थोड़ा सा एडजस्ट कर लेंगे यहाँ पर कुछ ऐसे। ऑल राइट, तो ये पोजीशन सही लग रहा है। और फाइनली हम ऐड करेंगे हमारा टेक्स्ट। तो जो भी टेक्स्ट आपको ऐड करना है वो आप ऐड कर सकते हो। मैं टाइप करूँगा आइडियाज़। फॉन्ट जो मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है इंटर, बहुत ही अमेजिंग फॉन्ट है। इसे बड़ा कर लेंगे कुछ इस तरीके से, फिर ऐड कर देंगे कोई भी अगर आपकी टैगलाइन है या डिटेल आपको ऐड करना है तो वो आप ऐड कर सकते हो। इसे काफ़ी छोटा कर लेंगे कुछ ऐसे। जो कलर है उससे मैं हल्का सा ग्रे कर लूँगा। दोनों को सेलेक्ट करके थोड़ा ऊपर मूव कर लेते हैं और इसका एक डुप्लीकेट मैं यहाँ पर ले लूँगा। इसे हम रखेंगे ब्लैक एंड इसे सेट कर देंगे बोल्ड पर। जो नाम है आपकी एजेंसी का, हो सकता है कुछ भी नाम हो या डिज़ाइन स्कूल का, सॉरी, तो मैं डिज़ाइन स्कूल ही नाम दे देता हूँ। एंड फाइनली मैंने ऐड कर दिया है एक button just for just for the website and boom, there we go. हमारा जो कंप्लीट landing page design है या हीरो डिज़ाइन है वो रेडी हो चुका है, बहुत ही सिंपल कलर्स और शेप्स का कॉम्बिनेशंस यूज़ करके।
So that is a wrap guys. I hope आपको आज का ये Figma tutorial जो है वो पसंद आया होगा। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक भी कर दे। एम करते हैं 1000 लाइक्स का इस पर्टिकुलर वीडियो पे। अगर हम 1000 लाइक्स कंप्लीट करते हैं तो ही मैं नेक्स्ट Figma tutorial बनाऊंगा, ताकि इससे मुझे समझेगा कि क्या आप लोग ये ट्यूटोरियल्स एंजॉय करते हो या नहीं। अगर आप लोग चाहो तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो डेली अपडेट्स के लिए, और बहुत सारे फोटोशॉप टिप्स एंड ट्रिक्स मैं शेयर करते रहता हूँ Dope dot motions और Nikhil Pawar पे। सारे लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। तो इसी के साथ मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में। तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out.